नमस्कार दोस्तों, REET 2021 आप पेपर देके आ गए हैं। अब ये एक सवाल बार बार उठ रहा है कि इतने सही हो रहे हैं हमारे, क्या हम सेफ है? स्थिति ये है कि 110 वाला है वो भी आ, मन में डर है उसके, 125 और 30 वाले के भी थोड़ा डर है कि क्या 130 में भी हम सेफ हैं। तो व्यक्ति, और दूसरा है क्या होता है कि जितने स्टूडेंट के बनते हैं, मान लीजिए 115 बन रहे हैं किसी के, तो वो फिर काट पीट के कोशिश ये करेगा, मतलब उसका एक साइकोलॉजी होती है कि वो 115 के आसपास मेरिट बिठाने का प्रयास करेगा कि शायद इससे ज़्यादा नहीं जाए। 125 वाला सोचेगा कि 125 के आसपास लगभग रहे, 110 वाला सोचेगा इतनी रहे। तो ये एक होता है हर एग्ज़ाम में, एक मानसिकता होती है। हम ये चाहते हैं कि जितने हमारे बन रहे हैं लगभग कट ऑफ वहीं आ जाएँ। अब दोस्तों बिना तर्क के हम बात नहीं करते, आपको पता ही है। तो मेरिट के ऊपर हम जाएं, एल वन, एल टू, सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, सभी पे हम चर्चा करेंगे। अब सीधे मैं बता दूं, ये 122 से 23 के बीच, ये 115 से 20 के बीच, उसमें कोई लॉजिक नहीं है, ठीक है। अब हम बात करते हैं थोड़ी सी लॉजिक की। अब ये देखिए दोस्तों, हम आपको टेलीग्राम चैनल पे ले आए हैं, ठीक है। और कल संजय पाल सर ने ये एक बहुत ही शानदार जो है ये मैटर लिख कर डाला था। पहले हम इसे देखते हैं, फिर मैंने जो है वो वोटिंग करवाई है, वो भी हम देखेंगे। करीब तीन चार हज़ार विद्यार्थियों ने वोटिंग की होगी, अभी हम देखेंगे। तो देखिए, REET की परीक्षा दे चुके विद्यार्थियों के लिए महत्वपूर्ण सवाल है कि कट ऑफ कितनी जाएगी। तो पहले आप इसे पढ़ें। कट ऑफ में देखो, ये चीज़ें मायने रखती है पेपर का स्तर। पेपर के स्तर की बात करें तो जो 2018 वाला था उससे थोड़ा सा सरल है। थोड़ा सा सरल का माने कि पाँच सवाल जो है, मान लीजिए पाँच अंक जो है ज़्यादा आ सकते हैं। अगर किसी के 115 आ रहे हैं उतनी तैयारी में तो 120 मान लो, ठीक है। तो थोड़ा सा जो है वो स्तर पिछली बजाय सरल था, ठीक है। मगर एक चीज़ यहाँ और जुड़ गई है दोस्तों, 2018 में जो सर्टिफिकेट में जो लोग सर्विस में लगे हुए हैं, जैसा कि पिछली बार 18 वाले में हुआ था, 15 वाले, मगर इस बार 2021 में जो है वो अपात्र हो गए हैं। तो जो लोग सर्विस में लगे हैं और पुराने सर्टिफिकेट से अगर वो कंपटीशन में आते हैं तो वो नहीं आ पाएंगे। तो ये नए बेरोजगार विद्यार्थियों के लिए अच्छी खबर है। अब मेरिट सीधे हम कह दें कि 115, 120, उसमें मतलब नहीं। आपकी श्रेणी क्या है। जनरल, जनरल पुरुष और महिला की बराबर रहती है, ओबीसी पुरुष और महिला की बराबर रहती है, मगर एससी, एसटी, ओबीसी नहीं एसबीसी, इनमें पुरुष और महिला की मेरिट में भी कुछ फ़र्क आता है। उसके अलावा आपकी कैटेगरी जनरल में अगर आप ईडब्ल्यूएस है तो जनरल से कुछ कम रहेगी, लगभग ओबीसी के बराबर तीन चार नंबर, दो तीन नंबर का फ़र्क आएगा। एमबीसी कुछ कम रहेगी, एससी एसटी में महिला अगर है तो और ज़्यादा कम रहेगी, फिर दिव्यांग है, परित्यक्ता है, विधवा है, एक्स सर्विसमैन है। परित्यक्ता की बजाय विडो कैटेगरी की काफ़ी कम रहती है, जबकि डाइवर्स कैटेगरी में उतनी कम नहीं रहती, दिव्यांग में भी बहुत कम नहीं रहती। अब हम और भी चर्चा करेंगे टीएसपी है कि नॉन टीएसपी है। स्नातक के प्रतिशत, स्नातक के प्रतिशत पिछली बार तीस प्रतिशत थे, तो पिछली बार की हम सीधे सीधे तुलना इस बार नहीं कर सकते। पिछली बार स्नातक का ज़्यादा रोल था, इस बार दस प्रतिशत है तो कम रोल है, एक दो नंबर, दो तीन नंबर का फासला आएगा, जबकि पिछली बार छः सात, पाँच छः सात नंबर तक का आ रहा था। स्नातक के विषय, अब देखो आर्ट वाले जो हैं उनके पचास, पचपन, साठ, पचास से साठ के बीच मिलेंगे। साइंस वालों के स्नातक में साठ से अस्सी या पचहत्तर के बीच मिलेंगे एवरेज लगभग, तो वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है और है उस हिसाब से। स्नातक के विषय, अब केवल हम एक सीधा मान लिया कि 120 मेरिट रहेगी, वो नहीं होगा। स्नातक में आपके कौन सी भाषा है, उर्दू रही है क्या, संस्कृत रही है क्या, इंग्लिश रही है क्या, ठीक है, या फिर आपने उसमें एडिशनल किया, फिर अब आप उसके शिक्षक बनेंगे, उसके कितनी पोस्ट आती है, हिंदी की कितनी आएगी, अंग्रेजी की कितनी आएगी, उसके आधार पे मेरिट तय होगी। उसके बाद में एडिशनल वाला अभी मैटर चल रहा है, शामिल होंगे या नहीं, शामिल होते हैं तो मेरिट का अलग रहेगा, उनको बाहर कर दिया जाता है तो अलग रहेगा। हालाँकि अब ये भी अब कोर्ट का मामला है, तो देखो क्या होता है। अब सबसे महत्वपूर्ण कि आपके विषय में कुल कितने पद आते हैं। अब सामाजिक के कितने आए, अंग्रेजी के जैसे पिछली बार नौ हज़ार के आसपास थे, तो मेरिट का भी रहा, कम रही और फ़ायदा मिला अंग्रेजी वालों को। तो इस तरह से जो है ना कट ऑफ का अनुमान जो है वो लगाया जाता है। केवल ऐसे सीधा पेन लिया और हम कह दें कि भाई इतनी इतनी इतनी, तो वो एक जो है तार्किक नहीं है। अब देखिए ये जैसे छब्बीस सौ पिचासी लोगों ने वोट दिया है, ये मैं आपको टिक करके दिखाते हैं। इसको तीन सौ पैंतालीस लोगों ने, यानी छब्बीस सौ में से तीन सौ पैंतालीस, ठीक है, तो कितने दस परसेंट के आसपास हुए, तेरह प्रतिशत यहाँ दिखा है, परसेंटेज भी आ रहे हैं। ये बाईस प्रतिशत सौ से एक सौ दस के बीच है। नौ सौ बासठ यानी कि एक तिहाई एक सौ दस से एक सौ बीस वाले हैं, और ये मेरे ख्याल से एल टू सामाजिक वाले ही होंगे या साइंस मैथ के भी हो सकते हैं। और 120 से 30 वाले 25 प्रतिशत है और 130 से ऊपर चार प्रतिशत है। ये भी मैंने यहाँ ईमानदारी का कहा है, फिर भी हो सकता है कई विद्यार्थी मजाक के लिए, या जैसे मान लो वो एलिजिबल है ही नहीं, फर्स्ट ईयर के हैं बीएड, और वो पेपर दे आए और वो 130 बता रहे हैं लोगों को, वो एक कई बार हो सकता है। और दूसरी बात, कुछ विद्यार्थी क्या है बिना की मिलाए जितने करके वहाँ से उठते हैं, और वहाँ जो एक अनुमान होता है कि बस हम तो 150 किए हैं और बस लगभग 10-15 गलत हो सकते हैं, जबकि की मिलाते हैं ना दोस्तों तो पता है धीरे धीरे नीचे ही आते हैं। R P S C, R B S C क्या वो इसकी बोर्ड की जो की आएगी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की, तो उसमें निश्चित रूप से एक दो और नीचे जा सकते हैं, कई बार होता ही है ऐसा।
तो इसमें मेन बात क्या है दोस्तों कि ये जो आंकड़ा है, इस आंकड़े को आप लीजिए 110 से 120, ठीक है। तो अब हम आ जाते हैं वापस मुद्दे पे। 130 से ऊपर वाले तो बहुत कम है। अब मुद्दा कौन सा हो सकता है, इतने में कुछ विद्यार्थी वीडियो को अनलाइक करके चले गए हो। मुद्दा कौन सा? मुद्दा ये है कि आपका दिल तभी मानेगा जब कुछ डाटा आपको दिए जाए, ठीक है। तो अब हम पुनः उन पे थोड़ा सा आ जाते हैं, मगर ये है केवल अनुमान। सामाजिक में, जनरल में, जनरल पुरुष महिला अगर 125 बना रहे हैं तो वो सेफ है, उनका जहाँ तक हमारा मानना है उसका सिलेक्शन श्योर है। अब आप ओबीसी पुरुष या महिला है तो थोड़ा दो तीन अंक कम कर लें, S C S T S B C है तो और कम कर लें, वीडियो कैटेगरी वगैरह है तो आप 100 के आसपास ही मान के चलें। अगर 100 अंक आपके बन रहे हैं तो आपका सिलेक्शन श्योर मान लेंगे, यानी श्योर मान लेंगे का मतलब पूरी संभावना है कि आपका हो जाए। अब हम सामाजिक की बात हो गई, अब विज्ञान गणित की बात करते हैं एल टू की। विज्ञान गणित में 120 का आप मान के चलें, लगभग 120, क्योंकि 125 से 30 बहुत बम्पर तैयारी वाले विद्यार्थियों के बन रहे हैं, तो सीटें भी है, उनका सिलेक्शन भी तो होगा। ये थोड़ी है कि जिसके बन रहे हैं वो उससे ऊपर, वो तो बाहर ही रहेगा और उससे ऊपर वाले होंगे। जिनकी अच्छी तैयारी है उन विद्यार्थियों से बात हुई, एक ऐसे विद्यार्थी मिले, उनके भी नाम हम घोषणा नहीं करेंगे, उन्होंने बताया नहीं है, नाम का मना किया है, तो उनके 140, एक बंदा ऐसा मिला है। बाकी जो है बहुत अच्छी मेहनत वाले मेरे ध्यान में विद्यार्थी, वो भी 125 के आसपास है साइंस में। तो 120 आप साइंस की जनरल की आप मान सकते हैं। फिर बाकी कैटेगरी में आप थोड़ा थोड़ा पाँच पाँच दस दस नंबर, पाँच नंबर, तीन नंबर, दो नंबर कम कर सकते हैं। अब अंग्रेजी, हिंदी, इनका क्या रहेगा? तो अब अंग्रेजी की पोस्ट अगर अच्छी आती है तो पिछली बार 108-10 के आसपास था, तो 115 तक, 110, 115 के बीच आप मान के चलें। अब हिंदी है या संस्कृत है, उर्दू है, तो संस्कृत कम रहेगी, हिंदी की थोड़ी ज़्यादा रह सकती है। क्यों? क्योंकि हिंदी लगभग सभी कैंडिडेट के हैं। पंजाबी या और भाषा की बात करें तो जो भाषा कम है उनके कम रहेगा, और जिनकी भाषा में ज़्यादा कैंडिडेट है तो मेरिट भी ज़्यादा रहेगी। आगे की बात करें जैसे एल वन की, तो एल वन में क्या है कि एल वन में जैसे एल वन का पेपर थोड़ा इजी था, तो एल वन के लिए अभी अगर बीएड वाले सारे शामिल केवल एग्ज़ाम में बैठे हैं, अगर ये परीक्षा को इनको फाइनल मान लिया जाता है तो मेरिट बहुत ज़्यादा जाएगी। और अगर मान लीजिए कि इनको रख दिया जाता है इसमें, तो इसमें क्या है कि ये भी मामला कोर्ट में है। अगर बीएड वाले एल वन में शामिल होते हैं तो बीएसटीसी वालों का नंबर आना जो है काफ़ी टेढ़ी खीर हो जाएगा, इसलिए ये भी कोर्ट में चल रहा है। अगर मान लो ये शामिल हो जाते हैं, इनको कर लिया जाता है तो मेरिट ज़्यादा हाई जानी है, और शामिल नहीं होते हैं तो फिर वही 115-20 के आसपास रहनी है, और अगर शामिल हो गए तो 130 भी क्रॉस हो सकती है। क्यों? क्योंकि साइंस वाले जितने भी हैं तो उनके साइंस मैथ पर्यावरण में वो कवर कर लेंगे, बाकी जो मनोविज्ञान और वो तो दो भाषाएं तो एल टू में भी तैयार थी। तो अब ये चीज़ें जो है वो आगे तय करेगी दोस्तों। तो एक मोटा जो अनुमान है वो हमने लगाया है। अब पुनः हम सही अनुमान पे कैसे पहुंचेंगे, आप कमेंट करके बताएं ईमानदारी से, पूरी डिटेल बताएं आप कमेंट में। जैसे आपका नाम, शॉर्ट में कैटेगरी, जिला भी लिख सकते हैं लिखो तो, फिर आपके एल टू है, साइंस है कि सामाजिक है, और आपके कितने बन रहे हैं। आप पूरे भी लिख सकते हो कि टोटल 125, 115, या फिर आप ऐसे कोमा लगा के, जैसे पेपर में था ना पहले मनोविज्ञान, तो मनोविज्ञान में मान लो आपने लिख दी 28, फिर भाषा फर्स्ट तो उसमें 25, भाषा सेकंड 22, फिर सामाजिक या विज्ञान जो भी है तो सामाजिक तो सा लिख के, विज्ञान तो वी लिख के, और उसके आपने लिख दिया। इस तरह से आप लिख के फिर योग, ऐसे भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो ऐसे अगर 200-400 कमेंट आते हैं विद्यार्थियों के, तो पुनः एक अनुमान हम लगा सकते हैं नया कि उसमें क्या रह सकता है। फिर एक वीडियो और बना देंगे या फिर कमेंट करके पिन कर देंगे या टेलीग्राम चैनल पे डाल देंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये था। अब आप भी अपना एक अनुमान लगा सकते हैं, बता सकते हैं।